हेलो दोस्तों, नमस्कार। Political Science लर्निंग में आप सभी का स्वागत है। हम लोग UGC net political science के प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं। आज हम लोग कंपैरेटिव पॉलिटिक्स के PYQs को सॉल्व करेंगे। ये हमारा कंपैरेटिव पॉलिटिक्स का पार्ट थर्ड वीडियो है। पार्ट वन और टू हमारे चैनल में अपलोड किया जा चुका है, उसको आप लोग जाकर देख सकते हैं प्लेलिस्ट में। आइए देखते हैं आज का जो पहला क्वेश्चन है वो क्या कह रहा है। Which one of the following component is not essential in the political culture. Political culture में इनमें से कौन सा कंपोनेंट है जो इसेंशियल नहीं होता? वैल्यूज इसेंशियल होता है, बिलीफ्स इसेंशियल होता है, इमोशनल एटीट्यूड भी इसेंशियल होता है। करप्शन जो होता है एसेंशियल कंपोनेंट नहीं है पॉलिटिकल कल्चर का। पॉलिटिकल कल्चर किसी भी जो नेशंस होता है उसके बेसिक एटीट्यूड्स और ओरिएंटेशंस को दिखाता है कि उसके लोगों का जो ओरिएंटेशन है वो उनके पॉलिटिकल सिस्टम के प्रति कैसा है। साथ ही साथ ये दिखाता है कि लोगों की लॉयल्टी उनके पॉलिटिकल सिस्टम के प्रति कैसी है, वो किसी भी पॉलिटिकल इवेंट्स को किस प्रकार देखते हैं और लोगों का जो विश्वास है, उनका फंडामेंटल इश्यूज जो है और फॉर्म्स जो है पॉलिटिकल सिस्टम के उन पर किस प्रकार का है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, कंपोनेंट्स हैं जो पॉलिटिकल कल्चर में किसी भी नेशंस के दिखाई देते हैं। करप्शन जो होता है उसका एसेंशियल कंपोनेंट नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Robert Pakenham has outlined the important roles of the assemblies of Afro-Asians in Latin American countries. तो रॉबर्ट पैकहेनम पैकेनम के अनुसार जो अफ्रो एशियन और लैटिन अमेरिकन कंट्रीज में असेंबलीज है उनका क्या इंपॉर्टेंट रोल है उन्होंने आउटलाइन किया है। तो उन्होंने तीन फंक्शंस आउटलाइन किए हैं, वो हैं legitimate functions, safety valve functions और एडमिनिस्ट्रेटिव ओवरव्यू। ये तीन फंक्शन उन्होंने बताए हैं। जुडिशियल एक्टिविटीज जो असेंबलीज होती है उनका फंक्शन उन्होंने नहीं बताया है। तो इसमें से आपका जो करेक्ट आंसर होगा वो थर्ड नंबर होगा। तो रॉबर्ट पैकहेनम जो है तो तीन इंपॉर्टेंट आइडेंटिफाई करते हैं फंक्शंस, वो हैं legitimate functions, safety valve functions और एडमिनिस्ट्रेटिव ओवरव्यू। ये जो है तो अफ्रीकन, अफ्रो एशियन और लैटिन अमेरिकन जो कंट्रीज हैं उनका एक कंपैरेटिव स्टडीज करते हैं, उनकी जो असेंबलीज है उन उसके जो डायनामिक्स ऑफ पॉलिटिकल और सोशल गवर्नेंस है उन सबका। नेक्स्ट क्वेश्चन है, apart from the low income, third world is also identify the presence of. Third world countries में लो इनकम की समस्या देखने को मिलती है। इसके अलावा और कौन सी सी समस्याएं यहाँ देखने को मिलती है जिससे उसको आइडेंटिफाई किया जा सकता है? तो वह है सोशल इनइक्वालिटीज रहती है, इकोनॉमिक प्रॉस्पेरिटीज थर्ड वर्ल्ड में नहीं रहती, ये डेवलप्ड नेशंस जो है उनमें रहती है। Economic prosperity, human and economic poverty देखने को मिलती है थर्ड वर्ल्ड में, और जेंडर इनइक्वालिटीज भी, जो लैंगिक असमानता है वो भी देखने को मिलता है। तो यहाँ पर जो आपका करेक्ट आंसर होगा वो ए सी डी होगा, ए सी डी यानी कि आपका फोर्थ नंबर जो ऑप्शन है वो करेक्ट है। तो थर्ड वर्ल्ड जो है तो अंडर डेवलप्ड एग्रीकल्चरल स्टेट्स हैं और इसमें जो नेशंस आते हैं वो अफ्रीकन, एशियन और लैटिन अमेरिकन देशों के कंट्रीज हैं। तो इन जो समस्याएं हैं इनमें थर्ड वर्ल्ड में कई सारी समस्याएं देखने को मिलती हैं इनइक्वालिटीज से, सोशल इनइक्वालिटीज हो या लेस पावर्टी की समस्या देखने को मिलती है और साथ ही साथ जेंडर इनइक्वलिटीज भी यहाँ पर देखने को मिलती है। यहाँ पर कहा गया है कि थर्ड वर्ल्ड जो है तो आउटडेटेड टर्म है, लेकिन अभी भी यूज किया जा रहा है थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज के रिस्पेक्ट में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, match the list first and list second. यहाँ पर दो लिस्ट दी हुई है, एक लिस्ट में ऑथर्स या थिंकर्स दिए हुए हैं, उनकी जो थ्योरी है उसके बारे में दिया हुआ है। एजी फ्रैंक्स जो देते हैं वो डिपेंडेंसी थ्योरी की बात करते हैं। कार्ल डब्ल्यू ड्यूश जो बात करते हैं वो कम्युनिकेशन थ्योरी की बात करते हैं। मिखाइल गोर्बाचोव ने ग्रॉस नोट्स का सिद्धांत दिया था और मार्टन कैप्लान ने सिस्टम थ्योरी दी थी। तो यहाँ पर जो आपका करेक्ट आंसर होगा ए का फोर्थ होगा, बी का थर्ड, सी का वन और डी का सेकंड होगा। ठीक, तो एजी फ्रैंक डिपेंडेंसी थ्योरी देते हैं। डिपेंडेंसी थ्योरी में ये कहते हैं कि जो ग्लोबल के डेवलप्ड कंट्रीज हैं वो डेवलपिंग कंट्रीज का इकोनॉमिक डोमिनेशन और एक्सप्लॉयटेशंस करते हैं। वहीं कार्ल ड्यूश जो है तो कम्युनिकेशन थ्योरी देते हैं, उसमें वो कहते हैं कि जो इंफॉर्मेशंस का फ्लो ऑफ इंफॉर्मेशंस है गवर्नमेंट के डिसीजन मेकिंग में वो बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है। ठीक ना, डिसीजन मेकिंग में तो डिसीजन मेकिंग जो होता है वो वेरियस इंफॉर्मेशंस जो फ्लो होती है सिटीजन से या सिस्टम से वो इम्पोर्टेंट होता है। सी मिखाइल गोर्बाचोव होते हैं ग्लास नोट्स का सिद्धांत देते हैं। ग्लास नोट्स जो है तो सोवियत पॉलिसी है, इसमें जो है तो open discussions of political and social issues होते हैं, उसको ओपनली डिस्कस करने के लिए किया जाता है। और ये जो स्टार्ट होता है नाइन्टीज एटीज के दशक में स्टार्ट होता है और इसके द्वारा जो सोवियत यूनियन है उसका डेमोक्रेटाइजेशन किया जाता है और बहुत से सोवियत यूनियन जो होता है डिसइंटीग्रेशन भी होता है और कई नई कंट्रीज निकल के सामने आती हैं। फिर मार्टन जो कैप्लान है ये सिस्टम थ्योरी देते हैं। ये सिक्स तरह के मॉडल्स जो तो ग्लोबल पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशंस के बताते हैं। उसमें पहला है बैलेंस ऑफ पावर सिस्टम, दूसरा है लूज बाइपोलर सिस्टम, तीसरा है टाइट बाइपोलर सिस्टम, चौथा है यूनिवर्सल एक्टर सिस्टम, पांचवा है हायरार्किकल सिस्टम और छठवां है यूनिट वीटो सिस्टम। तो ये जो है तो सिक्स प्रकार के मॉडल्स हैं जो उन सिस्टम की बताते हैं ग्लोबल लेवल पे। ठीक, तो मार्टन कपलान। नेक्स्ट क्वेश्चन है, arrange in the chronological order the following constitutions in order of their year of framing. तो ये जो यहाँ पर कॉन्स्टिट्यूशंस दिए हुए हैं वो किस ईयर फ्रेम हुए हैं उनके क्रम में आपको उस क्रोनोलॉजी में लगाना है। तो जैसे constitution of Switzerland nineteen ninety nine में हुआ है, ठीक। कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ अमेरिका जो आया था सेवनटीन एटी नाइन में आया था। कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया जो आया था वो नाइनटीन फिफ्टी में आया था और कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ कनाडा जो हुआ था नाइनटीन एटी टू में हुआ था। ठीक, तो देख लेते हैं जो कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ अमेरिका बनकर तैयार हुआ था seventeen ninety eight, constitution of America nineteen forty nine में बनकर तैयार हो गया था छब्बीस नवंबर, और लागू जो होता छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को लागू होता। कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ अमेरिका कनाडा जो है तो नाइनटीन एटी टू में, और कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ स्विट्जरलैंड कब आया था नाइनटीन नाइनटी नाइन में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which among the following countries have no written constitutions. तो इनमें से कौन सी कंट्री है जहां का रिटन कॉन्स्टिट्यूशन नहीं है? तो न्यूजीलैंड है। तो कुछ कंट्रीज हैं जहां का कॉन्स्टिट्यूशन रिटन नहीं है, जैसे यू के हो गया, इजराइल हो गया, लीबिया, न्यूजीलैंड हो गया, ओमान और सऊदी अरेबिया। तो इन कंट्रीज का जो तो कॉन्स्टिट्यूशन रिटन नहीं है, लिखा हुआ नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which one of the following is not a cause for democratic shift in the context of democratization. तो जो कंट्रीज का डेमोक्रेटाइजेशन हुआ है उनमें से कौन सा इनमें से काज नहीं है? क्राइसिस ऑफ इंपोर्ट सब्स्टिट्यूशंस, तो ये जो है तो डेमोक्रेटाइजेशन का है। Loss of popularity and legitimacy by military regime, military जो रिजीम्स होते हैं उनकी पॉपुलैरिटी और लेजिटिमेसी दोनों का लॉस हुआ है, इस बार कारण डेमोक्रेटिक शिफ्ट देखने को मिलता है। सोशल चेंजेस हुए हैं, जैसे अरब स्प्रिंग में देखा जाता है तो अरब क्रांति में होती है, वहाँ पर सोशल चेंजेस देखे जाते हैं जिसके कारण डेमोक्रेटिक शिफ्ट हमको देखने को मिलता है। मीडिया जो है तो डेमोक्रेटाइजेशन शिफ्ट का कॉन्टेक्स्ट में बहुत इंपॉर्टेंट काज नहीं देखने को दिखाई देता। तो ये तीन जो है तो फर्स्ट, सेकंड और थर्ड जो है तो आपका इंपॉर्टेंट काज है डेमोक्रेटाइजेशन क्या। ठीक, तो some of the cause that democratic shift in the context of democratization are mention below. तो यहाँ पर कुछ काज दिए हुए हैं जो डेमोक्रेटाइजेशन में हेल्प किए हैं, जैसे economic development and modernisation, equality और इंक्लूसिव इंस्टीट्यूशंस जो डेमोक्रेटिक इंस्टीट्यूशंस होते हैं वो, वहाँ का पॉलिटिकल कल्चर ने, ठीक ना, सोशल कैपिटल और सिविल सोसाइटी जो होती है वो डेमोक्रेटिक शिफ्ट में एक कारण की भूमिका निभाते हैं। वेव ऑफ डेमोक्रेसी जो आई वो भी डेमोक्रेटाइजेशन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। Loss of popularity and legitimacy by military जो रिजीम होती है उनकी पॉपुलैरिटी को खत्म हुई है, साथ ही उनकी लेजिटिमेसी को भी कम हुई है। Promotion and foreign influence and intervention, जो फॉरेन जो डेवलप्ड नेशंस है, डेमोक्रेटिक कंट्रीज हैं, उनका वो अपना प्रमोट किए हैं डेमोक्रेटिक सिस्टम को, और साथ ही साथ उनका इन्फ्लुएंस जो रहा है वो भी इंपॉर्टेंट भूमिका निभाया है किसी भी कंट्रीज के डेमोक्रेटिक होने में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which one of the following statement are true about the dependency theory. Dependency theory के बारे में क्या क्या कौन से कौन से स्टेटमेंट सही हैं? Dependency theory was strongly influenced by Marxist and non Leninist who were critical of development theory. तो डेवलपमेंटल थ्योरी के जो तो क्रिटिक थे मार्क्सिस्ट और नियो नॉन लेनिस्ट, तो वो उनके जो सिद्धांत है उनसे जो है तो डिपेंडेंसी थ्योरी निकल के आई है, तो इन्फ्लुएंस हुई है, तो ये सही है। ठीक, Dependency theory stress the peaceful evolutionary process process of modernization. तो वो रेडिकल चेंजेस की बात करते हैं, पीसफुल जो है तो स्ट्रेस पर ध्यान नहीं देते, तो ये इसलिए स्टेटमेंट करेक्ट नहीं है, ठीक ना। पहला स्टेटमेंट ट्रू है, सेकंड इनकरेक्ट है। फिर थर्ड है स्टेटमेंट है development in the third world was dependent on the development of in the already developed nation. जो डेवलप्ड नेशन है उनके डेवलपमेंट पर जो तो निर्भर करते हैं, जो डेवलपिंग कंट्रीज है वो थर्ड वर्ल्ड जो है वो सही है, ठीक ना। डिपेंडेंसी थ्योरी की यही परिभाषा है। फिर the first world does not exploit the third world, third world को फर्स्ट वर्ल्ड नहीं एक्सप्लॉइट करते, ये स्टेटमेंट गलत है, क्योंकि जो फर्स्ट वर्ल्ड है या डेवलप्ड नेशन है वो डेवलपिंग कंट्रीज का एक्सप्लॉयटेशन करते हैं। तो यहाँ पर आपका जो बी और डी इनकरेक्ट है, ए और सी जो स्टेटमेंट है वो करेक्ट होंगे, यानी आपका करेक्ट आंसर जो होगा थर्ड नंबर आपका ऑप्शन होगा, ठीक ना। तो dependency theory explains the under development nations enrich advance countries with resources their own expense. तो जो डेवलप्ड कंट्री होती हैं वो डेवलपिंग कंट्री जो अंडर डेवलपमेंट कंट्री हो उनके रिसोर्सेज का उपयोग करके खुद को इनरिच करती हैं या एडवांस होती हैं। ये जो थ्योरी है ये फार्मुलेटेड की गई थी नाइनटीन सिक्सटीज में by the research scholar known as Raul Prebisch, ठीक ना। तो उन्होंने पहले ही पहली ये उन्होंने वो पहले ऐसे रिसर्चर थे, उन्होंने ये नोटिस किया कि जो वेल्थ है वो एडवांस नेशन जो है तो एडवांस नेशन की जो वेल्थ है वो डेवलपिंग कंट्रीज से आ रही है, तो वहीं से ये डेवलपिंग डिपेंडेंसी थ्योरी निकलकर सामने आती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यहाँ पर दो लिस्ट दी हुई है, एक लिस्ट में ऑथर्स दिए हुए हैं और सेकंड जो लिस्ट है उसमें बुक्स दिए हुए हैं, आपको इनको करेक्टली मैच करना है। लॉर्ड ब्राइस की जो बुक है वो मॉडर्न डेमोक्रेसीज है। ग्राहम वेल्स की जो बुक है वो है आपका human nature in politics. Gabriel Almonds की बुक है comparative politics and developmental approach, और चार्ल्स एमेरियम की जो बुक है न्यू एस्पेक्ट ऑफ पॉलिटिक्स। तो ये करेक्ट होगा। तो ए का थर्ड, बी का फोर्थ, सी का वन और डी का, यानी सेकंड नंबर जो आपका ऑप्शन है वो करेक्ट होगा। तो देख लेते हैं, लॉर्ड ब्राइस की बुक है मॉडर्न डेमोक्रेसी जो नाइनटीन ट्वेंटी वन में लिखी जाती है। ग्राहम वेल्स की जो बुक है वो ह्यूमन नेचर इन पॉलिटिक्स है जो नाइनटीन हंड्रेड एट में लिखी जाती है। गैब्रियल आलमंड की बुक है comparative politics a developmental approach, और चार्ल्स ई मेरियम की जो बुक है new aspect of politics nineteen twenty five में लिखी जाती है। तो ये इंपॉर्टेंट बुक है, आप इनके जो है तो डेट ईयर याद करके रखिए और साथ साथ बुक्स को नाम भी याद रखिए, का, काफ़ी बार एग्जाम्स में पूछे जाते हैं ये पुस्तकें। तो धन्यवाद दोस्तों, ये हमारा कंपैरेटिव पॉलिटिक्स का पार्ट थर्ड वीडियो था PYQs का। ये वीडियो आपको कैसे लग रहे हैं आप अपने कमेंट्स के माध्यम से हमें जरूर बताइए। साथ साथ आप हमारे इस वीडियो को लाइक कर दें, हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि जो इस तरह की आगे आने वाली वीडियोज हैं वो आपको मिल सके। Thank you, धन्यवाद।